Hello everyone, happy Diwali to all of you. आप सभी को तहे दिल से दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएँ। आज हम बनाने जा रहे हैं चार अलग अलग तरह की मिठाई जिसे आप बहुत ही आसानी से घर पर बना सकते हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं Gulab jamun जो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं और टेस्टी और स्पॉन्जी भी हैं। ये देखिए, आप देख सकते हैं कितने आराम से ये कट रहे हैं और अंदर से देखिए कितने ज़्यादा जूसी हैं, कितने ज़्यादा इसके अंदर शुगर सिरप चला गया है। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं इन्हें। Gulab jamun तैयार करने के लिए सबसे पहले हम इसके लिए चाशनी या शुगर सिरप तैयार करेंगे। इसके लिए हमने कढ़ाई में दो कप चीनी ली है। इसमें हम दो कप ही पानी डाल देंगे और साथ ही इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे, तकरीबन आधी छोटी चम्मच, और थोड़े से केसर के धागे डाल देंगे। अब हम इसे गर्म करने के लिए रख देंगे, यानी उबलने के लिए रखेंगे और इसे शुगर सिरप तैयार करेंगे। उबाला आने के बाद हम इसे चार से पाँच मिनट और उबालेंगे। हमें इसे एक तार की चाशनी नहीं बनानी है, सिर्फ हल्का सा चिपचिपा होने तक ही उबालना है। और ये हमें तैयार लग रही है तो अब हम यहाँ गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और फिंगर पर इस तरह से लगा के आप चेक करें, ये देखिए इसमें तार नहीं बन रही है, बस हल्का सा चिपचिपा है ये। अब हम इसे ढक कर रख देंगे और अब हम Gulab jamun के डो की तैयारी करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर 100 ग्राम मावा लिया है, ये धाप बोला जाता है इसे। अगर आप मार्केट से ले रहे हैं तो आप इसे स्पेशली Gulab jamun का खोया बोलें या फिर इसे धाप बोलकर ले सकते हैं, या फिर आप घर में भी ताज़ा मावा तैयार कर सकते हैं। ये काफ़ी सॉफ्ट होता है। इसमें हम 50 ग्राम मैदा लेंगे जिसे हमने अच्छे से पहले छान लिया है। सबसे पहले हम सिर्फ मावा को अच्छे से हाथ से रब करते हुए इसकी सारी गुठलियाँ ख़त्म कर देंगे। वैसे ये काफ़ी सॉफ्ट होता है, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, लेकिन फिर भी हम इसे हथेली से अच्छे से मैश करेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ ना रहें या छोटा सा दाना भी ना रहे। ये बिल्कुल एकदम चिकना हो जाना चाहिए। इसमें आपको तीन से चार मिनट या पाँच से सात मिनट लग सकते हैं, डिपेंड करता है कि मावा कितना दानेदार है। ये देखिए हमने इसे चिकना कर लिया है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके ये मैदा डालेंगे और इसे साथ-साथ फिर से अच्छे से रब करते जाएंगे। मैदा डालने से ये आपको थोड़ा सा हार्ड लगेगा तो हम इसमें थोड़ा-थोड़ा दूध डालते जाएंगे। अब हम इसमें फिर से थोड़ा सा मैदा डालेंगे और थोड़ा सा दूध डालेंगे, तकरीबन एक चम्मच। इस तरह से थोड़ा-थोड़ा मैदा डालेंगे और एक एक चम्मच करके दूध डालते हुए हमने इसमें तकरीबन पाँच से छः चम्मच दूध डाला है। आप चाहें तो इसमें ड्राई फ्रूट की स्टफिंग भी कर सकते हैं, लेकिन हमने क्योंकि इसे बहुत सिंपल रखना चाहते हैं ताकि हर कोई आसानी से बना सके। अब हम एक कटोरी में एक चौथाई छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर लेंगे, इसमें एक चम्मच दूध डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं काफ़ी झाग वाला बन गया है एकदम। और अब हम ये इसमें डाल देंगे जो हम डो तैयार कर रहे हैं और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हम फिर से आटा लगा के तैयार कर लेंगे।
बस आपने स्पेशली ध्यान रखना है कि ये अच्छे से मिक्स हो जाए और जो डो आप तैयार कर रहे हैं, आटा आप तैयार कर रहे हैं, वो बिल्कुल सॉफ्ट होना चाहिए, तभी हमारे Gulab jamun बिल्कुल सॉफ्ट बनेंगे अंदर तक। और ये हमने आटा लगा के तैयार कर लिया है। अब हम इसे एक लॉग की शेप दे देंगे और इसमें से छोटी छोटी लोइयाँ काट लेंगे। आप चाहें तो इसे वेट करके भी बना सकते हैं ताकि जो Gulab jamun का साइज़ है सबका एक सार बने। अब हम हथेलियों के बीच में रोल करते हुए इसे गोल शेप दे देंगे इस तरह से। बस आप ध्यान रखिए इसमें क्रैक्स बिल्कुल भी ना हो। और ये देखिए हमने सारे तैयार कर लिए हैं। अब हमने ऑयल पहले ही हल्का गर्म किया हुआ है और इसे हम एक चम्मच चलाते हुए अच्छे से रोटेट कर लेंगे इस तरह से। ऐसा करने से जब आप Gulab jamun इसमें डालेंगे तो वो एक जगह नहीं बैठेंगे, वो इसी तरह से घूम जाएंगे और रोटेट हो जाएंगे। और अब हम एक एक करके Gulab jamun इसमें डालते जाएंगे। हमने ऑयल को रोटेट करना है, आप ध्यान रखिए चम्मच Gulab jamun पर टच ना हो। और अब हम इन्हें लो फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे, मीडियम या हाई बिल्कुल नहीं करेंगे, वरना ये ऊपर से तो गोल्डन कलर के हो जाएंगे लेकिन अंदर से कच्चे रह जाते हैं। तो आप इस बात का ध्यान रखें। और जब ये थोड़े से हल्के से सिक गए हैं तो आप चम्मच से इस तरह से इन्हें रोटेट कर सकते हैं ऊपर से भी, ताकि ये इनके ऊपर बिल्कुल एक सार सा कलर आ जाए। और ये देखिए ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। हमने इसे तकरीबन 15 से 20 मिनट तक फ्राई किया है। और अब हम इन्हें निकाल लेंगे। और अब हम इन्हें सीधे गर्मा गर्म चाशनी में डाल देंगे। चाशनी हमारी वैसे ठंडी हो गई थी लेकिन हमने इसे गर्म कर लिया है बहुत अच्छे से पहले। उसके बाद हमने इसमें सीधा Gulab jamun डाल दिए हैं। बस आप ध्यान रखिए Gulab jamun फ्राई करते ही सीधा अपने चाशनी में डालने हैं, वो भी गर्मा गर्म चाशनी में। और क्योंकि अभी कढ़ाई में ये अच्छे से डूब नहीं रहे थे तो अब हम इसे इस बॉल में डाल दिया है और ऊपर से हमने सारी चाशनी डाल दी है। आप देख सकते हैं अभी ये ऊपर फ्लोट कर रहे हैं क्योंकि अभी ये बहुत ही हल्के हैं। जैसे जैसे इसमें शुगर सिरप जाएगा, चाशनी जाएगी, ये हैवी हो जाएंगे और नीचे की तरफ बैठ जाएंगे। अब हम इसे ढककर दो घंटे के लिए रख देंगे। और ये देखिए दो घंटे हो चुके हैं, आप देख सकते हैं कितने फूल गए हैं और ये नीचे भी हो गए हैं बहुत ही, क्योंकि अब इसके अंदर अच्छे से शुगर सिरप चला गया है। और ये मैंने एक काट के भी देखा है, ये देखिए अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्जी है। तो आप भी इन सुपर सॉफ्ट और डिलीशियस Gulab jamun की रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर करें।
आज मैं आपके साथ छोटे बंगाली rasgulla की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। जिस इसके लिए सबसे पहले हम एक लीटर गाय का दूध लेंगे और उसे पैन में डाल लेंगे और फिर हम उसे उबलने के लिए रख देंगे। और जब तक हमारा दूध उबल रहा है तब तक हम दो नींबू का रस निकाल लेंगे। आप नींबू की जगह सिरका भी यूज़ कर सकते हैं। हम दो नींबू का रस निकाल लेंगे, तकरीबन दो बड़े चम्मच होगा। अब हम इसमें उतना ही पानी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे।
थोड़ी देर में ही आप देखेंगे कि दूध हमारा उबल चुका है। हमने इसे हाई फ्लेम पर उबाल लिया है। अब हम यहाँ गैस बंद कर देंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए। और तीन से चार मिनट हो चुके हैं तो अब हम इसमें एक एक चम्मच करके नींबू का रस डालेंगे और इसे धीरे धीरे मिक्स करते रहेंगे। ऐसा करने से जो छेना है वो काफ़ी सॉफ्ट बनता है और अगर आप गर्म दूध में डाल देंगे नींबू का रस या सिरका तो जो छेना है वो थोड़ा सा हार्ड बनता है, जिससे रसगुल्ले इतने अच्छे नहीं बन पाएँगे। और थोड़ी देर में ही आप देखेंगे कि छेना बिल्कुल अलग हो चुका है पानी से और अलग। अब हम इसे छान लेंगे। एक बॉल के ऊपर हम छन्नी रखेंगे और उसके ऊपर इस तरह से मलमल का कपड़ा या कोई भी पतला आप चुन्नी का कपड़ा भी ले सकते हैं। और अब हम इसे छान लेंगे। हम पनीर अलग रख लेंगे और ये जो पानी बचा हुआ है आप इसे आटा मलने में या फिर सब्ज़ी वगैरह में यूज़ कर सकते हैं। अब हम छेने को दो से तीन बार धो लेंगे अच्छे से, या आप इसे नल के चलते पानी में धो लें, फिर ऊपर से साफ़ पानी से धो लें ताकि इसका जो खट्टापन है नींबू का वो अच्छे से निकल जाए। हमने इसे दो से तीन बार अच्छी तरह धो लिया है। अब हम इसे अच्छे से निचोड़ लेंगे। और अब इस छेने को हम एक परात या फिर प्लेट में निकाल लेंगे।
अब हम इसमें डेढ़ चम्मच मैदा डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और हथेली की हेल्प से इसे हल्का हल्का प्रेस करते हुए चिकना करेंगे। ये स्टेप बहुत ज़रूरी है और हमें इसे तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से मलते हुए चिकना करना है। ऐसा करने से जो हम छेना के रसगुल्ले बनाएँगे वो काफ़ी सॉफ्ट, स्मूथ और स्पॉन्जी बनेंगे। आप इस तरह से भी फेंट सकते हैं पनीर को। और थोड़ी देर में ही आप देखेंगे कि जो ये पनीर का डो है एकदम चिकना हो चुका है। तो आप इसे एक जगह इकट्ठा कर लें और इसमें से छोटे-छोटे गोले लेते हुए इस तरह से मिनी रसगुल्ला की शेप देंगे। आप इसे हथेलियों के बीच रखकर हल्का हल्का प्रेस करते हुए गोला बनाएं तो ज़्यादा अच्छे बनेंगे। हमने ये 26 से 27 छोटे रसगुल्ले इसमें से बना लिए हैं। अब हम एक बड़ा बर्तन लेंगे, इसमें डेढ़ कप चीनी डालेंगे और इसमें हम नाप के तीन कप पानी डालेंगे। हमने चीनी का डबल पानी लिया है और इसे उबलने के लिए रख देंगे। हम इसे ढक देंगे ताकि ये बहुत जल्दी उबल जाए और हम इसे हाई फ्लेम पर उबाल रहे हैं। थोड़ी देर में ही आप देख सकते हैं पानी अच्छे से उबल चुका है। तो अब हाई फ्लेम पर ही इसे उबलते हुए पानी में ही हमें एक एक करके रसगुल्ला डालेंगे।
बंगाली रसगुल्ला बनाते समय आप ध्यान रखें कि जो शुगर सिरप है वो हाई फ्लेम पर हर टाइम उबलता हुआ रहना चाहिए। अब हम इसे ढक देंगे और तकरीबन छः मिनट के लिए हम इसे उबलने देंगे। छः मिनट बाद आप इसका ढक्कन हटाएँगे और इसे हल्का सा चला लेंगे। चलाते टाइम आप ध्यान रखें कि जो हमारा चम्मच है या करछी जो भी आप यूज़ करें वो रसगुल्ले से बिल्कुल भी टच ना हो। अब हम इसे वापस ढक देंगे और तकरीबन छः मिनट के लिए और उबलने देंगे। पाँच से छः मिनट बाद आप इसका ढक्कन हटाएँ और इसमें हम आधा कप उबलता हुआ गर्म पानी डालेंगे, क्योंकि जो इसमें उबलते समय इसका पानी काफ़ी कम हो गया है। अब हम इसे दोबारा ढक देंगे और छः मिनट के लिए और पकने देंगे। और आप देख सकते हैं ये हमारे बंगाली रसगुल्ले तैयार हैं। तो अब मैं यहाँ पर गैस बंद कर दूँगी। हमने रसगुल्लों को टोटल 18 मिनट के लिए उबाल लिया है। अब हम इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देंगे और ठंडा होने के बाद आप इसे किसी भी बॉल में इस तरह से ट्रांसफ़र कर लें और इसे फ्रिज में रख दें दो से तीन घंटे के लिए। मैं इन्हें दो से तीन घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया था और ये बहुत अच्छे से सेट हो चुके हैं और ठंडे भी हैं। अब हम इन्हें अगर इस तरह से प्रेस करते हुए देखते हैं, आप देख सकते हैं कितने सॉफ्ट हैं। और अगर हम इसे बीच से तोड़कर देखते हैं तो अंदर आपको ये स्पॉन्ज और जाली नज़र आएगी। ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हैं और इसमें उन्होंने अच्छे से शुगर सिरप एब्जॉर्ब कर लिया है और यही एक अच्छे रसगुल्ले की पहचान होती है। तो लीजिए, हमारे बंगाली स्पॉन्ज रसगुल्ला बनकर के तैयार हैं। ये बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी हैं और टेस्टी भी। तो आप इसे अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें।
आज हम आपके लिए लेकर आए हैं झटपट बनने वाली और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मिठाई, जिसे आप कुछ मिनटों में ही तैयार कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमने एक कप नारियल का चूरा लिया है, इसे हम इस बॉल में डाल देंगे। इसमें हम एक कप दूध डाल देंगे और इसे सोख करके रख देंगे, यानी भिगो कर रख देंगे तकरीबन आधा घंटा के लिए। हम इसे ढककर फ्रिज में रख देंगे। किचन काउंटर पर नहीं छोड़ेंगे क्योंकि किचन में गर्मी रहती है और हमने इसमें दूध डाला है, वो ख़राब हो सकता है। अगर आपको जल्दी है तो आप इसे बिना भिगोए भी बना सकते हैं, लेकिन भिगोने से जो नारियल है वो थोड़ा सा और सॉफ्ट हो जाता है, जैसे ताज़े नारियल का बिल्कुल इसमें स्वाद आ जाता है। और ये देखिए आधा घंटा हो चुका है, नारियल ने सारा दूध एब्जॉर्ब कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब हम इसे इस पैन में डाल देंगे। पैन में डालने के बाद अब हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। और अब हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि जो इसमें दूध है वो अच्छे से सूख नहीं जाता। इसमें तकरीबन हमें चार से पाँच मिनट लगे हैं और ये देखिए दूध इसमें सूख गया है अच्छे से। अब हम इसमें तीन चौथाई कप मिल्क पाउडर डाल देंगे, इसे मिक्स कर लेंगे हम। और अब हम इसमें एक चौथाई कप और एक बड़ा चम्मच चीनी डालेंगे। पाउडर शुगर यूज़ कर रही हूँ मैं यहाँ पर, आप चाहें तो कम ज़्यादा भी कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और अब हम इसे बिल्कुल डो जैसा होने तक पका लेंगे। गैस का फ्लेम हमने लो टू मीडियम ही रखा हुआ है।
और ये देखिए, कुछ देर में ही ये अच्छे से डो जैसा तैयार हो गया है। अब हम यहाँ गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और हम इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर देंगे ताकि ये थोड़ा जल्दी ठंडा हो जाएगा। अगर हम पैन में छोड़ेंगे तो पैन जो है वो गर्म रहता है, उसकी वजह से ये जल भी सकता है या ज़्यादा समय तक गर्म रहेगा। अब हम ये इस टाइप का एक बॉक्स ले लेंगे। आप चाहें तो प्लेट में भी इसे सेट कर सकते हैं। मैंने इसमें बटर पेपर लगाया है और बटर पेपर पर हमने थोड़ा सा घी लगा लिया है पहले। अब ये डो हम इसमें डाल देंगे और स्पैचुला की हेल्प से हम इसे ऊपर से फ्लैट कर देंगे इस तरीके से। और अब हम इसके ऊपर चांदी का वर्क लगा रहे हैं। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास ना हो या आप ना लगाना चाहें तो आप इसको सिर्फ ड्राई फ्रूट से भी गार्निश कर सकते हैं या फिर आप इसे प्लेन भी सर्व कर सकते हैं। ये देखिए, हमने इस पर चांदी का वर्क लगा दिया है। अब हम इसे पाँच मिनट के लिए या तो किचन काउंटर पर ही छोड़ दें या फिर आप इसे पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रख दें ताकि ये अच्छे से सेट हो जाएगा। और ये देखिए, पाँच मिनट हो चुके हैं, ये अच्छे से सेट हो गई है। अब हम इसे इसमें से निकाल लेंगे बॉक्स में से और अब हम इसे अपने मन चाहे पीसेस में कट कर लेंगे। आप चाहें तो इसे छोटे या बड़े किसी भी साइज़ में काट सकते हैं और आप इसे त्यौहार से दो से तीन दिन पहले भी बना सकते हैं और फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। और हमने इसे बनाने में सिर्फ चार सामग्री का ही यूज़ किया है, यानी आप इसे झटपट और बहुत ही कम सामग्री में तैयार कर सकते हैं। अब हम इसे कटे हुए पिस्ता से सजा लेंगे और लीजिए, हमारी कोकोनट डिलाइट बनकर के तैयार है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और ये मैं आपको एक दिखाती हूँ बर्फ़ी अंदर से इसका टेक्सचर। ये देखिए कितनी ज़्यादा सॉफ्ट और मॉइस्ट है, एकदम मुंह में घुल जाने वाली, क्योंकि हमने कोकोनट को पहले दूध में भिगो लिया था, उसकी वजह से इसका टेक्सचर और ज़्यादा सॉफ्ट और बढ़िया आता है। तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। परवल की मिठाई बनाने के लिए हमने यहाँ पर आधा किलो परवल लिए हैं। इन्हें हमने पहले अच्छे से धो लिया है। अब हम इसका छिलका उतार लेंगे। वेज पीलर की हेल्प से आप इसका छिलका इजीली उतार सकते हैं या फिर चाकू से भी उतार सकते हैं। अब हमने इसे छील लिया है। अब इसके ऊपर का और नीचे का जो डंठल वाला पार्ट होता है वो हम निकाल देंगे और बीच में एक कट लगाएंगे। कट हम ऊपर की साइड ही लगाएंगे, ज़्यादा डीप नहीं लगाएंगे ताकि पूरा परवल ना कटे। और अब एक चम्मच ले लेंगे, उसकी बैक साइड से हम इससे बीज निकाल लेंगे। आप चाहें तो फिंगर से भी निकाल सकते हैं इसमें से। और ये देखिए, हमने इसमें से सारे बीज निकाल लिए हैं और इसी तरह से हमने सारे परवल तैयार किए हैं। इनका छिलका उतार लिया है और इसके अंदर से बीज भी निकाल लिए हैं। अब हमने एक पतीली में चार कप पानी उबलने के लिए रख दिया है। पानी में उबाला आ गया है तो अब हम इसमें ये परवल डाल देंगे।
परवल को हम पलटे की हेल्प से हल्का सा दबाएँगे पानी में ताकि ये अच्छे से इसमें डूब जाएँगे। अब इनको थोड़ा सा साइड में करके हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच बेकिंग सोडा और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। ऐसा करने से परवल का कलर अच्छा सा ग्रीन रहेगा। और अब हम इन्हें ढक देंगे और तकरीबन दो मिनट के लिए हम इसे उबलने देंगे। वो दो मिनट हो चुके हैं, हमने गैस का फ्लेम ऑफ़ कर दिया है। अब हम इसमें से ये निकाल लेंगे परवल छलनी की हेल्प से ताकि सारा पानी अलग हो जाएगा। और हमने ये सारे परवल निकाल कर इस बॉल में डाल दिए हैं और अब हम इसमें डाल देंगे ठंडा पानी। ठंडा पानी डालने से भी परवल का कलर अच्छा सा ग्रीन रहेगा। अब हम इसके लिए शुगर सिरप या फिर चाशनी तैयार करेंगे। इसके लिए हम इसमें आधा कप पानी डालेंगे, एक कप चीनी डालेंगे और इसे उबलने के लिए रख देंगे मीडियम फ्लेम पर। ये देखिए इसमें उबाला आ चुका है, चीनी धीरे धीरे मेल्ट हो रही है। हम इसे तीन से चार मिनट के लिए ही उबालेंगे। और ये देखिए लग रहा है कि चाशनी तैयार है। हम इसे फिंगर के बीच रख करके इस तरह से चेक कर लेंगे। देखिए इसमें एक तार बन रहा है, यानी हमारी एक तार की चाशनी बन करके तैयार है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब ये परवल जो हमने पानी में भिगो कर रखे थे, इसे हम हल्के हाथों से निचोड़ लेंगे इनका सारा पानी। आप ध्यान रखें कि इसे बहुत हल्के हाथों से निचोड़ना होता है। ये सारे परवल हमने निचोड़ लिए हैं। अब हम इसे शुगर सिरप में डाल देंगे जो हमने चाशनी तैयार की है। और गैस का फ्लेम हम फिर से ऑन कर देंगे। अब हम इन परवल को शुगर सिरप या चाशनी में दो मिनट के लिए अच्छे से उबाल लेंगे मीडियम टू हाई फ्लेम पर। ऐसा करने से इसके अंदर तक अच्छे से शुगर सिरप चला जाता है और ये मीठे हो जाते हैं काफ़ी। दो मिनट हो चुके हैं। अब हम यहाँ गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे ढक कर रख देंगे तकरीबन दस मिनट के लिए ऐसे ही। अब हम इसके लिए स्टफिंग की तैयारी करेंगे। स्टफिंग के लिए हमने एक कढ़ाई में ढाई सौ ग्राम खोया लिया है और इसे हम दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे मीडियम फ्लेम पर। हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, इसका कलर भी चेंज नहीं करना है, सिर्फ इसका कच्चापन दूर होने तक पकाना है। और ये देखिए खोया सॉफ्ट हो चुका है, अच्छे से पक भी चुका है। आप हमेशा ध्यान रखें कि कभी भी गर्म खोए में हम चीनी या पाउडर शुगर नहीं डालेंगे, क्योंकि ऐसा करने से वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाता है और स्टफ़ करने में या बर्फ़ी सेट करने में बहुत मुश्किल आती है। तो इसलिए अब हम इसे इस बॉल में निकाल लेंगे और थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। और तब तक हम अपने ये परवल देख लेते हैं। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये परवल एकदम ट्रांसलूसेंट हो चुके हैं, यानी इसके अंदर अच्छे से शुगर सिरप चला गया है। तो अब हम इसे इस पलटे की हेल्प से निकाल लेंगे ताकि शुगर सिरप जो है इसमें से अच्छे से निचुड़ जाएगा या फिर छन जाएगा। और हमने ये सारे परवल निकाल कर इस प्लेट में रख लिए हैं। और अब ये मावा भी रूम टेम्परेचर पर ठंडा हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे दो बड़े चम्मच पाउडर शुगर, या आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ज़्यादा भी या कम भी कर सकते हैं। साथ ही इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच इलायची का पाउडर।
और दो बड़े चम्मच काजू और बादाम डाल देंगे, जिसे हमने हल्का हल्का दरदरा पीसा हुआ है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारी स्टफिंग बन करके बिल्कुल तैयार है। और अब ये परवल जो हमने निकाल लिए थे शुगर सिरप से, इसमें से एक परवल लेंगे और इसे इस तरह से हम बीच से खोल करके इसमें तकरीबन दो चम्मच हम मावे की स्टफिंग भर देंगे और इसे हल्का हल्का ऊपर से प्रेस कर देंगे। और ये देखिए, इस तरह से हमने सारे परवल तैयार कर लिए हैं। और अब हम इसके ऊपर गार्निश कर देंगे। गार्निश करने के लिए यहाँ पर मैंने क्रैनबेरी या फिर करौंदे का मुरब्बे का यूज़ किया है। आप चाहें तो इसे सिंपल काजू बादाम के टुकड़ों से भी गार्निश कर सकते हैं। मैंने इसे करौंदे के मुरब्बे और साथ ही पिस्ता के साथ गार्निश किया है। तो लीजिए, परवल की मिठाई बनकर के तैयार है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो हमारे चैनल रीटा अरोरा रेसिपीज़ को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और पास ही लगे बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें।